इशा और समर्थ के बीच में चल रही है लड़ाई इशा को हो रही है मनदारा और समर्थ की दोस्ती से प्रॉब्लम वेल सर्मान कान का शो बिग बॉस सीजन सेविंटीन के लाइफ फीड में हमें देखने को मिला गाडन एरिया में विकी इशा और समर्थ बैट कर बाचीत कर रहे होते हैं जहाँ पर विकी इशा को मनाने की कोशिश कर रहे होते हैं पोह और पराइथे बनाने के लिए लेकिन इशा पोह और पराइथे बनाने के लिए नहीं माल रही होती जी हाँ इस वक्त घर के सभी कंटेस्टेंट्स के राशन अलग-अलग बटे हुए है और सभी कंटेस्टेंट्स को अपने अपने राशन से सिर्फ खाना बनाना है और अगर किसी एक कंटेस्टेंट है दूसरे कमरे के कंटेस्टेंट के राशन से खाना बनाया तो अंकिता को म पुरा राशन चला जाएगा जिसे लेकर अंकिता काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट नजर आई जी हाँ किच्छन में अंकिता इशा विकी और समर्थ होते हैं जहां पर समर्थ मनारा से हेल्प लेते हुए नजर आते हैं अपने लिए पोहे बनाने के लिए इशा को ये बात हुए कहती है कि जब सामने वाला सब चीजें सॉट आउट करना ही नहीं चाहता तो कोई उसमें कुछ भी नहीं कर सकता है वन्यापर मनारा समर्थ के लिए बनाती हुए नजर आती है जो कि काफी ज्यादा तीखे होते हैं वह समर्थ मनारा के सामने तो उन पोहों की तारीफ करता है लेकि जैसे ही मनारा बहाँ से जाती है विक्की कहते हुए नजर आती है कि मनारा के बनाया उसे तो अच्छे लगेंगे ही यहाँ पर ईशा समर्थ और मनारा के बीच बेच बेच जो दोस्ती है उचसे काफी ज्यादा गुस्सा भी नज़र आई विकी यहाँ पर ईशा से रिक्वेस्ट करते हुए भी नज़र आते हैं कि ईशा उनके ने पराटे बना दे और उसके बाद वही भी वापस बना दे विल्याबर ईशा कहती है कि उन्हें सिके वोई पोहे बनाने तो आते हैं लेकिन ईशा यहाँ पर वापस समर्थ को यह टॉण्ट बारते हुए नज़र आती है यह मननारा को भी पोहे बनाने आते है और समर्थ को मननारा के हाथ की चीज़े ज्यादा अच्छी लगती है ऐसे में विक्की और समर्थ को मननारा से ही सुखे पोहें भी बनवाने चाहिए। वला आपका इशा और समर्थ के बीच पर चल रही इस लड़ाई पर क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंस में ज़रूर बताए। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें।